गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आपका Rice Smart Edu YouTube channel पे। सुबह के आठ बज चुके हैं और टाइम हो गया है हमारा वीकली करंट अफेयर का। जैसे कि आप सभी जानते हैं, संडे के दिन हम चर्चा करते हैं पूरे सप्ताह में जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स, घटनाएं हुई हैं, जो भी हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो हम चर्चा करते हैं संडे के दिन। मंडे टू सैटरडे का दिन हमारा रहता है डेली बेसिस पे करंट अफेयर की डिटेल डिस्कशन का, और आज यानी संडे के दिन हम डिस्कस करते हैं एक quick revision throughout the week, और यही हमारा संडे का मोटिव होता है वीकली करंट अफेयर का। सो, आगे बढ़ने से पहले अपने बारे में मैं बताना चाहूंगी, मैं हूं रीना मेहला। दोस्तों, मेरी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है कंप्यूटर एप्लीकेशन में और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से। टीचिंग एक्सपीरियंस की बात करें तो पाँच साल से ज़्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस है और दस हज़ार से ज़्यादा बच्चे गाइडेंस ले चुके हैं और पाँच सौ से ज़्यादा सिलेक्शन अंडर my guidance हो चुकी है। सो ये है एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन मेरे बारे में। अब डायरेक्टली हम चर्चा करेंगे अपने वीकली Current Affairs में, जिसमें हम क्विकली एक रिवीजन करेंगे इस सेशन में। तो सबसे पहले बात करते हैं, हाल फिलहाल में हरियाणा के अंदर एक चिंतन शिविर का आयोजन किया गया है। सो याद रखिएगा, फरीदाबाद के अंदर चिंतन शिविर का आयोजन किया गया होम मिनिस्ट्री के द्वारा। So basically MHA, ministry of home affairs के द्वारा इसका आयोजन किया गया। कौन-कौन शामिल हुए तो याद रखिएगा, हमारे राज्यों के होम मिनिस्टर और हमारे यूनियन टेरिटरीज यानी केंद्र शासित प्रदेशों के एडमिनिस्ट्रेटर या फिर लेफ्टिनेंट गवर्नर शामिल हुए हैं इस दो दिन के चिंतन शिविर में। प्रधानमंत्री मोदी जी ने एड्रेस किया है इस चिंतन शिविर को ऑनलाइन माध्यम से, वर्चुअल मोड से प्रधानमंत्री मोदी जी ने संबोधित किया दो दिन के चिंतन शिविर को। सो याद रखिएगा, यहाँ पे हर राज्य के होम मिनिस्टर के साथ साथ यहाँ पे डीजीपीज भी शामिल थे। डीजीपीज यानी हमारे पुलिस डिपार्टमेंट के आला अधिकारी यहाँ पे शामिल थे। क्यों शामिल थे? क्योंकि डिस्कशन होने वाला था यहाँ पे भारत की इंटरनल सिक्योरिटी के ऊपर। बेसिकली इस चिंतन शिविर के अंदर चर्चा की गई, डिस्कस किया गया कि विजन 2047, विजन 2047 यानी 2047 में भारत कैसा होगा, भारत के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन कैसी होगी, इस समय पे भारत किस प्रकार से अपनी इंटरनल सिक्योरिटी को मजबूत कर सकता है। इसलिए इस चिंतन शिविर के अंदर सभी स्टेक होल्डर्स ने इस पे डिस्कशन किया। बेसिकली यहाँ पे ये कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई है। उसके अलावा याद रखिएगा, दो दिन का चिंतन शिविर था और यहाँ पे प्रॉपर वे से आ, हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उनके द्वारा भी इस चिंतन शिविर को एड्रेस किया गया, प्रिसाइड किया गया है। उसके अलावा यहाँ पे मेन मुख्य उद्देश्य क्या था कि हम किस प्रकार से बेटर प्लानिंग कर सकते हैं, राज्यों का सहयोग किस प्रकार से बेटर तरीके से ले सकते हैं, केंद्र शासित प्रदेश यहाँ पे एक दूसरे के सहयोग के साथ कैसे भारत को मजबूत बना सकते हैं, भारत की इंटरनल सिक्योरिटी को किस प्रकार से बेटर कर सकते हैं। सो याद रखिएगा कि भारत की इंटरनल सिक्योरिटी को मजबूत बनाने के लिए दो दिन का चिंतन शिविर हरियाणा के फरीदाबाद सूरजकुंड के अंदर आयोजित किया गया था। तो याद रखिएगा सभी स्टेक होल्डर्स ने यहाँ पे शामिल होकर भारत की इंटरनल सिक्योरिटी को किस प्रकार से मजबूत किया जाए इस पे डिस्कशन किया था। अगली न्यूज है बेसिकली हमारे राष्ट्रपति जी से। सर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को हाल फिलहाल में पांच देशों के राजदूतों ने अपने परिचय पत्र सौंपे हैं और ये राजदूत किन किन देशों के, तो याद रखिएगा कि ये युगांडा, बेल्जियम, ईरान, स्वीडन और वियतनाम के राजदूत थे जो भारत के राष्ट्रपति को अपना अपना परिचय पत्र इन्होंने सौंपा है। सो याद रखिएगा Uganda, Belgium, Iran, Sweden, Vietnam के राजदूतों ने हमारे राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी को अपना परिचय पत्र सौंपा है। कहां पे? राष्ट्रपति भवन के अंदर। अगली न्यूज है यहाँ पे यूनाइटेड नेशन ने, यूनाइटेड नेशन यूनाइटेड स्टेट्स ने क्या किया है, अमेरिका ने भारत की तारीफ की है, भारत की तारीफ की है और कहा है कि भारत वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग के अंदर एक सशक्त देश के रूप में उभरा है। सो यहाँ पे कहा गया है कि United States lauds India's vaccine manufacturing capacity. So याद रखिएगा संयुक्त राज्य अमेरिका ने भारत की वैक्सीन निर्माण क्षमता की सराहना की है और कहा है कि भारत जो है दुनिया में टीका निर्माण में, ठीक है, so one of the leading producer है भारत। तो याद रखिएगा भारत जो है दुनिया में एक सशक्त देश के रूप में उभरा है। स्पेसिफिक तौर पे कोविड के समय पे भी यूएसए ने भारत के टीका निर्माण यानी वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग में भारत की तारीफ की थी। सो उस समय पे भारत के जो एम्बेसडर हैं, सो यूनाइटेड स्टेट के अंदर भारत के जो एम्बेसडर हैं तरनजीत सिंह संधू जी, उन्होंने भी कहा था कि अमेरिका चाहता है कि भारत के साथ मिलके मैन्युफैक्चरिंग करे। किसकी मैन्युफैक्चरिंग? वैक्सीन की मैन्युफैक्चरिंग करे। और किस प्रकार की मैन्युफैक्चरिंग करे, तो याद रखिएगा यहाँ पे कहा गया था कि भारत और अमेरिका मिलके एक साथ सस्ती वैक्सीन्स को मैन्युफैक्चर करे, ऐसा यहाँ पे कहा गया था। और यूएसए भारत की लगातार तारीफ कर रहा है मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग के अंदर। तो याद रखिएगा हाल फिलहाल में यूएसए ने सराहना की है भारत की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, और किसकी? वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग के लिए भारत की सराहना की गई है यूएसए के द्वारा। अगली न्यूज है खेल की न्यूज है। सो याद रखिए ये हरमनप्रीत सिंह है, कौर नहीं है। तो दोनों में डिफरेंस है। हरमनप्रीत कौर जो है हमारे इंडियन विमेन क्रिकेट टीम की कप्तान है। यहाँ पे अगर हम बात करें हरमनप्रीत सिंह जी जो है बेसिकली यहाँ पे हॉकी के international hockey federation pro league के लिए भारतीय टीम के कप्तान बनाए गए हैं। तो याद रखिएगा इंडियन हॉकी टीम के हरमनप्रीत सिंह, हरमनप्रीत सिंह को बनाया गया है हॉकी कैप्टन। किसके लिए? International hockey federation pro league के लिए बनाया गया है, आ, कप्तान बनाया गया है इनको। सो इतना सा पॉइंट याद रखिएगा। बारह बाईस सदस्य की टीम यहाँ पे चुनी गई है जिसमें हरमनप्रीत सिंह को बनाया गया है स्कीपर यानी कप्तान। तो आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूज है यहाँ पे एफएटीएफ की लिस्ट जारी की है। पहली बार, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था कि एफएटीएफ की लिस्ट से संभावना है कि इस बार पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से बाहर निकाला जा सकता है। सो हुआ भी यही कि एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान को बाहर किया गया है। अब ग्रे लिस्ट के अंदर पाकिस्तान शामिल नहीं है, बट हमारा दूसरा पड़ोसी देश यानी म्यांमार, म्यांमार को शामिल किया गया है एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट के अंदर। तो याद रखिए ग्रे नहीं है, ब्लैक लिस्ट है। आप सभी जैसा कि जानते हैं एफएटीएफ की दो लिस्ट जारी की जाती है, ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट। ग्रे लिस्ट में से पाकिस्तान को बाहर निकाला गया है, साथ ही हमारे दूसरे पड़ोसी देश म्यांमार को शामिल किया गया है ब्लैक लिस्ट के अंदर। तो याद रखिएगा ये ब्लैक लिस्ट में ऐसे देश, ग्रे और ब्लैक लिस्ट में ऐसे देश शामिल किए जाते हैं वो किसी न किसी तरीके से अगर टेररिज्म को प्रमोट कर रहे हैं, फाइनेंशियल हेल्प कर रहे हैं, इलीगल एक्टिविटीज को अपनी भूमि का इस्तेमाल होने दे रहे हैं गलत और इलीगल एक्टिविटीज के लिए, किसी भी प्रकार की मनी लॉन्ड्रिंग को सहयोग करते हैं, टेररिस्ट को फाइनेंस करते हैं, उसके अलावा किसी भी प्रकार का ऐसा लेन देन जो इलीगल है, अगर कोई देश ऐसा करता है तो उसको ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट के अंदर डाला जाता है। जो लोग, जो देश ग्रे लिस्ट के अंदर डाले जाते हैं उसका मतलब ये होता है कि आपको चेतावनी दी जाती है, या तो आप अपने अंदर सुधार कर लीजिए, अदरवाइज आपको ब्लैक लिस्ट के अंदर डाल दिया जाएगा। सो ब्लैक लिस्ट में डालने का मतलब होता है कि आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन सहयोग नहीं करेंगी, हर स्तर पे आपको बेसिकली दरकिनार किया जाएगा अगर आपको ब्लैक लिस्ट के अंदर डाला गया है। सो आपकी इकोनॉमी के ऊपर ये बहुत ज्यादा इफेक्ट डाला जा, डालता है अगर किसी भी देश को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाए। तो हाल फिलहाल में म्यांमार को डाल दिया गया है ब्लैक लिस्ट के अंदर एफएटीएफ के द्वारा, और साथ में यहाँ पे नॉर्थ कोरिया और ईरान भी इस लिस्ट के अंदर शामिल है। सो म्यांमार के लिए ये बेहद ही खराब न्यूज है। सो एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट में डाला गया है म्यांमार को और पाकिस्तान को बाहर निकाला गया है ग्रे लिस्ट से, ठीक है। सो अगली न्यूज है हमारी, अभी इसरो ने क्या किया है, इसरो ने अपनी पहली कमर्शियल मिशन, ठीक है, फर्स्ट कमर्शियल मिशन के लिए एल एम एल वी यानी कि launch vehicle M three M two का एक सक्सेसफुल टेस्ट किया है। सो याद रखिएगा इसरो के द्वारा पहले कमर्शियल मिशन के लिए launch vehicle mark three M two का सक्सेसफुल टेस्ट किया गया है सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से। और हाल जल्दी ही भारत अपनी पहली कमर्शियल फ्लाइट यानी 36 सैटेलाइट्स को लॉन्च करने वाला है with the help of launch vehicle mark three M two के सहयोग से। तो आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूज है हमारी स्पोर्ट्स से ही।
World wrestling championship. So world wrestling championship के अंदर भारत की एक बेहतरीन शुरुआत हुई है। भारत के अमन सहरावत, अमन सहरावत को गोल्ड, गोल्ड मेडल मिला है और साथ ही साथ भारत के बजरंग पुनिया और रवि कुमार दहिया को भी सिल्वर मेडल मिला है वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में। सो याद रखिएगा भारत की शुरुआत हुई है और ये रेसलिंग का आयोजन बेसिकली स्पेन के अंदर किया गया है और पहले सबसे पहले शुरुआत हुई गोल्ड मेडल के साथ। अमन सहरावत को गोल्ड मेडल मिला है अंडर 23 वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में, जिसका आयोजन स्पेन के अंदर किया जा रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पे बजरंग पुनिया और रवि कुमार सिहाग को भी मिल गया है सिल्वर मेडल। सो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे अगली न्यूज है हमारी खेल की। So world team chess championship. So Bharat जो है टॉप ट्वेल्व, टॉप 12 जो चेस प्लेइंग नेशंस हैं उसमें भारत शामिल हो गया है। So men's 2022 world team chess championship में भारत टॉप 12 नेशंस के अंदर शामिल हो गया है। और ये याद रखिएगा कहां पे इसका आयोजन किया जाएगा, इसका आयोजन किया जाएगा इजराइल के अंदर, जेरूसलम में इसका आयोजन किया जाएगा। अगले ही महीने नवंबर में आयोजन होने वाला है वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप का। तो याद रखिएगा कहां पे आयोजन होगा, जेरूसलम इजराइल के अंदर आयोजन होगा और भारत टॉप 12 देशों में शामिल हो गया है। और टॉप 12 कंट्रीज कौन कौन से हैं? India, Ukraine, Uzbekistan, China, USA, Azerbaijan, Spain, France, Netherland, Poland. तो याद रखिएगा पोलैंड के साथ साथ में होस्ट इजराइल भी इन टॉप 12 कंट्रीज के अंदर शामिल है। सो याद रखिएगा वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ होगा, नवंबर महीने में इजराइल के अंदर होने वाला है। सो आगे बढ़ते हैं, अगली जो न्यूज है वो है भारत के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज है। भारतीय मूल के ऋषि सुनक जो है बन गए हैं यूके के नए प्रधानमंत्री। लिज ट्रस यूके की बेसिकली अगर हम बात करें तो यूके में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, पॉलिटिकल अस्थिरता के साथ साथ इकोनॉमी भी डावाडोल चल रही है। यूके की यूनाइटेड किंगडम की हालात खराब चल रही है। सो यहाँ पे फूड की इकोनॉमी के अंदर इंस्टेबिलिटी है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। पिछले सितंबर से अगर हम अक्टूबर की बात करें तो यहाँ पे तीसरे प्रधानमंत्री बन चुके हैं। सो 45 दिन के लिए लिज ट्रस प्रधानमंत्री बनी, इतने कम टाइम पीरियड के लिए पहली बार ऐसा हुआ है यूके के अंदर कि सबसे कम टाइम यानी कि 45 दिन के लिए लिज ट्रस प्रधानमंत्री बनी और उनके बाद भारतीय मूल के ऋषि सुनक बन गए हैं यूके के नए प्रधानमंत्री। तो याद रखिएगा कंजर्वेटिव पार्टी से संबंध रखते हैं और लिज ट्रस के बाद बने हैं ऋषि सुनक। और याद रखिए 1812 के बाद Rishi Sunak one of the youngest, ठीक है, so one of the youngest 42 वर्षीय ऋषि सुनक बन गए हैं यूके के प्रधानमंत्री। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगली न्यूज है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने अभी एक मेगा रोपवे का फाउंडेशन स्टोन रखा है। कहाँ पे? केदारनाथ के अंदर। केदार, जैसा कि आप सभी को पता है कि भारत जो है लगातार प्रयास कर रहा है टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, टूरिज्म को बेटर करने के लिए। इसके लिए वेरियस इंफ्रास्ट्रक्चर को भी डेवलप किया जा रहा है भारत सरकार के द्वारा और इसी में एक और स्टेप लिया गया भारत सरकार के द्वारा। भारत सरकार के द्वारा हाल फिलहाल में दो फाउंडेशन स्टोन रखे गए हैं। मोदी जी ने फाउंडेशन स्टोन रखे हैं किसके? तो याद रखिएगा, एक रोपवे है गौरीकुंड केदारनाथ और साथ साथ यहाँ पे गोविंद घाट का भी बेसिकली फाउंडेशन स्टोन रखा गया प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। सो गौरीकुंड केदारनाथ के अंदर रोपवे है और हेमकुंड साहिब के अंदर गोविंद घाट बेसिकली बनाया जाएगा। एक हजार करोड़ रुपए की लागत से इन दोनों प्रोजेक्ट को पूरा किया जाएगा। उसके अलावा याद रखिएगा चौंतीस सौ करोड़ रुपए की लागत से चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंदर माना गांव में भी एक कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट का फाउंडेशन स्टोन रखा गया प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। सो याद रखिए, भारत के अंदर टूरिज्म को अगर बेटर करना है तो उसके लिए हमें चाहिए अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बेटर करना। हमारे पास अच्छी सड़कें होनी चाहिए, बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए। इसके लिए भारत सरकार लगातार एफर्ट कर रही है। सो अगली न्यूज है हमारे बेसिकली याद रखिएगा, भारत ने सक्सेसफुल टेस्ट किया है। याद रखिए, next generation Agni prime ballistic missile का सक्सेसफुल टेस्ट किया गया भारत के द्वारा। सो इसकी रेंज कितनी है? नेक्स्ट जनरेशन अग्नि मिसाइल की रेंज रहेगी 1000 से 2000 किलोमीटर। सॉलिड फ्यूल इसके अंदर डाला जाएगा और इसके टेस्ट में सभी पैरामीटर्स में खरा उतरा है हमारा ये missile. So next generation Agni prime ballistic missile का सक्सेसफुल टेस्ट किया है भारत ने। सो याद रखिए इसका जो लॉन्च, इसको लॉन्च किया गया मोबाइल लॉन्चर के द्वारा और इसको टेस्ट किया गया अब्दुल कलाम आइलैंड उड़ीसा के अंदर इसको लॉन्च करके सक्सेसफुली इसका परीक्षण किया गया है। सो अगली न्यूज है हमारी, याद रखिएगा अभी भारत के अंदर इसरो ने कहा है कि जून 2023 तक चंद्रयान तीन चंद्रयान तीन को लॉन्च कर दिया जाएगा। सो भारत के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज है। भारत के अगर हम बात करें कि भारत का साइंस एंड टेक का ये जो सेक्टर है इसमें भारत एक और मील का पत्थर साबित होने वाला है। जून 2023 में इसरो ने कहा है कि वो चंद्रयान तीन को लॉन्च कर देगा। तो उसके अलावा इसरो के द्वारा कहा गया है, इसरो ने कहा कि भारत के जो एस्ट्रोनॉट्स हैं वो 2024 तक बेसिकली यहाँ पे अंतरिक्ष की यात्रा करने वाले हैं। टेस्ट फ्लाइट इसके लिए कंडक्ट की जा रही है। तो इसके लिए लगातार इसरो प्रयास कर रहा है कि 2024 तक भारतीय astronaut, Indian astronaut basically space यात्रा करें। तो उसके बाद चलते हैं अगली न्यूज की ओर। अगली न्यूज है अभी हाल फिलहाल में एशिया का सबसे बड़ा बायोगैस प्लांट भारत के अंदर इसका इनॉग्रेशन किया गया। कहाँ पे? पंजाब के अंदर। पंजाब में कहाँ पे? संगरूर जिले के अंदर। तो याद रखिएगा हमारे जो पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं हरदीप सिंह पुरी जी के द्वारा इसका इनॉग्रेशन किया गया है। एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट पंजाब के संगरूर जिले के अंदर इसका इनॉग्रेशन किया गया है। सो बीस हजार करोड़ रुपए की लागत से बेसिकली ये एफडीआई इन्वेस्टमेंट थी, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट थी, जिसके माध्यम से ये प्लांट तैयार किया गया है। ये याद रखिएगा कि ये ना केवल भारत का, ये एशिया का सबसे बड़ा बायो गैस प्लांट है। तो आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूज है हमारे पड़ोसी देश जी जिनपिंग की। सो याद रखिएगा चाइना की न्यूज है, चाइना की पॉलिटिक्स में चेंज हुआ है। जैसा कि आप सभी को जान आप सभी को पता है जी जिनपिंग जो है काफी ऑटोक्रेटिक नेता है। सो याद रखिए अपने राजतंत्र को मेंटेन करने के लिए इन्होंने 2018 के अंदर अपने बेसिकली पॉलिटी के अंदर एक चेंज किया था, अपने संविधान के अंदर एक चेंज किया था। क्या चेंज किया था तो याद रखिएगा इन्होंने 2018 के अंदर ही कह दिया था, इनके लॉ मेकर्स के द्वारा कहा गया कि प्रेसिडेंट का जो कार्यकाल होता है, जो टेन्योर होता है, उसकी कोई लिमिट नहीं है, वो कितने भी टाइम तक बन सकता है। ठीक है, सो याद रखिए कि लॉ मेकर्स ने प्रेसिडेंशियल टर्म ही खत्म कर दी थी 2018 के अंदर। तो मतलब अब जी जिनपिंग जो है कितने नंबर ऑफ टाइम्स भी बन सकते हैं और यहाँ पे टाइम पीरियड इनडेफिनेट रहेगा। So Xi can be remain in power indefinitely. 2018 में लॉ मेकर्स के द्वारा ये चेंज ऑलरेडी किया गया है और अभी तीसरे टर्म की शुरुआत कर दी है चाइना के जी जिनपिंग ने, जो संबंध रखते हैं कम्युनिस्ट पार्टी से। सो हाल फिलहाल में जी जिनपिंग ने अपना तीर तीसरा कार्यकाल की शुरुआत की है चाइना के अंदर। सो आगे बढ़ते हैं, अगली भी न्यूज यहाँ पे इटली की पॉलिटी से है। इटली के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं यहाँ पे जॉर्जिया मेलोनी। जॉर्जिया मेलोनी यहाँ पे नए प्राइम मिनिस्टर है। उसके अलावा याद रखिएगा इनो ये सक्सेसर है सिल्वियो बर्लुस्कोनी। सिल्वियो बर्लुस्कोनी जो है इनसे पहले प्राइम मिनिस्टर थे, जिनके ऊपर करप्शन के चार्जेस लगे थे, फ्रॉड के चार्जेस लगे थे, सेक्स ऑफेंसेस के चार्जेस इनके ऊपर लगे थे, जिसके चलते हाल फिलहाल में यहाँ पे right wing basically Giorgia Meloni प्रधानमंत्री बने हैं। सो इतना चीज याद रखिएगा, कोalition गवर्नमेंट का निर्माण हुआ है इटली के अंदर। जो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे अगली न्यूज अफ्रीका से है, अफ्रीका के बुर्किना फासो से है। जैसे कि आप सभी जानते हैं पिछले कुछ महीनों में लगातार बुर्किना फासो की जो पॉलिटी है उसके अंदर चेंज हो रहा है। यहाँ पे पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है अफ्रीका के अंदर भी। हम देख रहे हैं कि हमारे पड़ोसी के साथ साथ हमारे यूरोप के अंदर, एशिया के अंदर, उसके अलावा याद रखिए कि हर जगह भारत को छोड़ दिया जाए कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा हमें अपने आसपास देखने को मिल रही है। सो अभी अफ्रीका के अंदर क्या हुआ है, अभी बुर्किना फासो के अंदर सेकेंड कूप के द्वारा बेसिकली तख्ता पलट किया गया है। सो यहाँ पे सेना के द्वारा तख्ता पलट किया गया है और इब्राहिम तरोरे, ठीक है, सो इब्राहिम तरोरे यहाँ पे वापस से आ, दूसरी बार याद रखिएगा, दूसरी बार तख्ता पलट करने के बाद बुर्किना फासो के राष्ट्रपति बन गए हैं। सो याद रखिएगा इब्राहिम ट्रोरे यहाँ पे सेकेंड टाइम पे बने हैं प्रेसिडेंट बुर्किना फासो के। अफ्रीका के अंदर ये तख्ता पलट हुआ है। सो याद रखिएगा बुर्किना फासो में महज आठ महीनों में ये दूसरा सैन्य तख्ता पलट था, ठीक है। सो लगातार यहाँ पे बेसिकली उठा पटक जारी है। उसके अलावा यूएन ने कहा कि यहाँ पे करीब पाँच पचास लाख, ठीक है, पचास लाख लोगों को आपातकालीन यानी इमरजेंसी हेल्प की आवश्यकता है, जरूरत है। सो आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अगली न्यूज है यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा है कि वो 2024 के अंदर वापस से प्रेसिडेंट बनना चाहते हैं यूएसए के। सो इनके सपने कितने हैं, साकार हो पाते हैं नहीं हो पाते हैं, ये हम 2024 में ही देखेंगे। बट अभी इनका एक बयान आया है, इन्होंने कहा है कि ये 2024 के अंदर अमेरिका के राष्ट्रपति बनना चाहते हैं। सो अगली न्यूज है हमारी यहाँ पे हमारे भारत के राष्ट्रपति से। सो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने हाल फिलहाल में प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड को दिया है सिल्वर ट्रम्पेट और trumpet banner. So silver trumpet और ट्रम्पेट बैनर दिया गया है राष्ट्रपति के बैनर्स को। उसके अलावा या राष्ट्रपति के बॉडीगार्ड्स को ट्रम्पेट बैनर और सिल्वर ट्रम्पेट यहाँ पे दिया गया है। सो याद रखिएगा इसके बेसिकली यहाँ पे एक ऑडियो विजुअल प्रेजेंटेशन भी दी गई। इस प्रेजेंटेशन में बताया गया कि ये हमारे लिए हिस्टोरिकली कितना इंपॉर्टेंट है और सिल्वर ट्रम्पेट और ट्रम्पेट बैनर जो बॉडीगार्ड्स को दिया जाता है इसका क्या क्या महत्व है, क्या क्या सिग्निफिकेंस है, ये बताया गया इस ऑडियो विजुअल प्रेजेंटेशन के अंदर। अगली न्यूज है यहाँ पे भारत के जल जीवन मिशन से। सो भारत के अंदर आप सभी को पता है जल जीवन मिशन के तहत भारत चाहता है 2024 तक भारत के सभी राज्यों के अंदर नल से जल प्राप्त हो सभी हाउस होल्ड्स को। याद रखिएगा भारत के अंदर जो 2024 तक भारत सरकार चाहती है भारत के जितने भी लोग हैं उनके घरों के अंदर नल से जल की प्राप्ति हो, इसके लिए भारत सरकार लगातार एफर्ट कर रही है। इसके अंदर अभी गुजरात के अंदर 100% यानी कि 100% टैप कनेक्टिविटी इंश्योर की गई है गुजरात के अंदर। अब गुजरात में सभी घरों के अंदर जल जो है नल से आएगा, यानी टैप कनेक्टिविटी दी गई है। तो याद रखिए नल से जल यहाँ पे गुजरात में प्राप्त होगा, 100% कनेक्टिविटी कही गई है। सो सबसे पहले यहाँ पे गोवा के अंदर, सो गोवा में सबसे पहले यहाँ पे नल से जल 100% कनेक्टिविटी इंश्योर की गई थी। उसके अलावा अभी जो हाल फिलहाल में नया राज्य इसमें शामिल है उसका नाम है गुजरात, 100% यहाँ पे कनेक्टिविटी दी गई है। सो याद रखिए गुजरात नया राज्य है, हर घर जल स्टेट बनने वाला। तो याद रखिए 100% कनेक्टिविटी दी गई है पानी के लिए गुजरात के अंदर। उसके अलावा याद रखिएगा यहाँ पे कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, लगभग लगभग इक्यानवे लाख घरों को टैप कनेक्टिविटी अभी हाल फिलहाल में प्रोवाइड की गई है। तो याद रखिए जल जीवन मिशन यहाँ पे जल शक्ति मंत्रालय का एक मिशन है जिसका उद्देश्य है 2024 तक भारत की जितने भी हाउस होल्ड हैं सभी घरों को नल कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ से। सो याद रखिएगा अभी क्या हुआ है, कोप 27 होने वाला है, ठीक है। सो अभी नवंबर में यहाँ पे नजर बना के रखिए, एनवायरमेंट का सबसे इंपॉर्टेंट कोप 27 का आयोजन होने वाला है इजिप्ट के अंदर। तो याद रखिएगा हमेशा हर साल हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट होता है जब भी कोई कोप होता है, कोई समिट होती है। सो एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। नवंबर के अंदर कोप 27 का आयोजन होगा। कोप 27 का आयोजन शर्म अल शेख इजिप्ट के अंदर होने वाला है। सो याद रखिएगा 6 नवंबर से लेके 18 नवंबर के बीच में इस समिट का आयोजन होगा। उसके अलावा याद रखिएगा अफ्रीका के अंदर पांच बार, अफ्रीका के अंदर पांच बार यहाँ पे कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है। लगभग 200 देश इसके अंदर शामिल होने वाले हैं और वेरियस एनवायरमेंटलिस्ट और वेरियस स्टेक होल्डर्स इस समिट के अंदर शामिल होंगे। देखना होगा क्या क्या डिसीजन लिए गए हैं। ग्लासगो के अंदर हमें पता है कि भारत ने एक लीडिंग रोल प्ले किया था और भारत ने ग्लासगो में यानी कोप 26 में कहा था कि भारत 2070 तक कार्बन न्यूट्रल कंट्री बन जाएगा। सो अब इस बार देखेंगे कोप 27 के अंदर क्या क्या डिसीजन लिए जाते हैं वेरियस कंट्रीज के द्वारा और स्पेसिफिकली भारत का क्या रणनीति रहेगी भविष्य के भारत के लिए। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अगली न्यूज है बेसिकली यहाँ पे डिफेंस मिनिस्ट्री के से है। सो राजनाथ सिंह ने शौर्य दिवस के लिए यहाँ पे जम्मू कश्मीर गए थे। शौर्य दिवस का आयोजन किया गया जम्मू कश्मीर के अंदर, जहां पे शामिल हुए थे हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी। सो छिहत्तरवां इन्फेंट्री दिवस हाल फिलहाल में 27 अक्टूबर को मनाया गया। छिहत्तरवां इन्फेंट्री दिवस जिसको हम शौर्य दिवस के नाम से भी जानते हैं, जिसका आयोजन इंडियन आर्मी के द्वारा किया गया था, जहां पे हमारे डिफेंस मिनिस्टर शामिल हुए और साथ में यहाँ पे जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी भी शामिल थे। सो याद रखिएगा 27 अक्टूबर को मनाया जाता है इन्फेंट्री डे। बेसिकली यहाँ पे सिख रेजिमेंट के कुछ सैनिक यहाँ पे कश्मीर के जम्मू कश्मीर के अंदर पैदल यात्रा करते हुए पहुंचे थे। 27 अक्टूबर 1947 से ही यहाँ पे इस वैली के अंदर जब इस वैली में कश्मीर वैली में जब सैनिक पहुंचे, इसी को कमेमोरेट करने के लिए यहाँ पे इनकी शहादत को कमेमोरेट करने के लिए बेसिकली 27 अक्टूबर का दिन हर साल मनाया जाता है इन्फेंट्री डे के रूप में, जिसमें हमारे राष्ट्र हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी वो शामिल हुए हैं। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ से।
भारत के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज है। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है कि भारत जो है सर्विकल कैंसर की वैक्सीन डेवलप कर चुका है और ये 2023 के अंदर लॉन्च करने वाला है। 2023 की शुरुआत में ही सर्विकल कैंसर की वैक्सीन को लॉन्च कर दिया जाएगा। इससे पहले कोविड 19 के चलते यहाँ पे इसको पोस्टपोन कर दिया गया था। एचपीवी वैक्सीन के मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन को बेसिकली पोस्टपोन कर दिया गया था। इसके ऊपर वापस से सीरम इंस्टीट्यूट काम कर रहा है और 2023 की शुरुआत में ही इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे अर्ली 2023 में ही प्रयास किए जा रहे हैं कि भारत इसको लॉन्च कर दे। भारत सरकार इसके लिए लगातार एफर्ट कर रहा है। सो सीरम इंस्टीट्यूट बेसिकली भारत का अगर हम कहें कि लीडिंग इंस्टीट्यूट है जो वैक्सीन निर्माण के अंदर काम करता है, ना केवल भारत का, ये दुनिया का भी लार्जेस्ट वैक्सीन मैन्युफैक्चरर है। तो याद रखिएगा, अभी हाल फिलहाल में बेसिकली यहाँ पे सर्विकल कैंसर की वैक्सीन डेवलप की जाएगी और इसको लॉन्च किया जाएगा 2023 की शुरुआत में ही। एक्सपोर्ट इसका 2023 में नहीं हो पाएगा। यहाँ पे सीरम इंस्टीट्यूट का कहना है कि 2024 तक, तो 2024 तक हमें इंतजार करना होगा इससे, इसके एक्सपोर्ट का। सो इन्होंने कहा है कि 150 मिलियन तक जब तक प्रोडक्शन होगी, 150 मिलियन तक अगर प्रोडक्शन हमारी पहुंच जाती है तो उसके बाद हम क्या करेंगे, सर्विकल कैंसर की वैक्सीन के एक्सपोर्ट को हम हरी झंडी दे देंगे। सो बेसिकली भारत के लिए इंपॉर्टेंट न्यूज है, सर्विकल कैंसर की वैक्सीन बेसिकली लॉन्च की जाएगी हमारे आने वाले नए साल में 2023 की शुरुआती कुछ महीनों में ही इसकी, इसको लॉन्च किया जाएगा। तो आगे बढ़ने से पहले एक चीज इंपॉर्टेंट न्यूज, हमारे Rice Smart Edu YouTube channel के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि अभी जो है राइस स्मार्ट आप सभी के लिए लेके आया है एक गारंटेड बैच जिसकी क्लासेस 3 बजे से लेके 9 बजे तक लगातार चलती हैं। तो याद रखिए सीजीएल में अगर आपको सक्सेस चाहिए तो बने रहिए Rice Smart Edu YouTube channel के साथ। आपको पता है कि एग्जाम आपका दिसंबर महीने में होने वाला है। नंबर ऑफ वैकेंसी जो 2022 के लिए 20,000 थी, इसको बढ़ा दिया गया है, 24,000 के आसपास वैकेंसीज हो गई है और ये वैकेंसी बढ़ने वाली है। सो लाइटली नहीं लेना है, इस बार हमें सिलेक्शन लेनी है Rice Smart Edu YouTube channel के साथ। सो जुड़े रहिए हमारे साथ, गारंटेड बैच को मिस नहीं करना है और साथ ही सुबह 8 बजे करंट की क्लास में बने रहिए मेरे साथ यानी रीना मेहला के साथ। That's all from my side guys, thank you so much, have a nice day, all the very best for your examination.